Jai Hind dosto, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं आपकी हाइट और आपकी एज के हिसाब से Indian Army के न्यू रूल्स के मुताबिक आपका जो वेट है वो कितना होना चाहिए। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा तो हो सकता है आप पूरा फिजिकल पास करने के बाद में वेट जो कि वजन में आप दोस्तों आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए। ठीक है, 2021 में जितनी भी भर्तियां हो रही हैं इन सभी भर्तियों में दोस्तों आपका जो वेट लिया जाएगा वो आपकी एज और आपकी हाइट के हिसाब से लिया जाएगा। तो वीडियो को दोस्तों शुरू करते हैं, ज़्यादा समय आपका ख़राब नहीं करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करेंगे और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो ये जो नोटिफिकेशन है दोस्तों वो मैंने Indian Army की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड की है। मैं आप सभी को भी डाउनलोड करके यहाँ पर अगर आप चाहें तो दिखा सकता हूँ। ठीक है, ये देखिए ये वाली नोटिफिकेशन है जिसको मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है और इसी नोटिफिकेशन में दोस्तों ये जो वेट और आपकी जो हाइट के हिसाब से आपका जो वेट होगा एज और हाइट के हिसाब से वो यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, आप देख सकते हैं दोस्तों standard for weight, weight for height chart will be standard for all categories of personnel, the chart is based on MBI। ठीक है, तो ये है दोस्तों आपका। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर सोल्जर क्लर्क की, क्योंकि सोल्जर क्लर्क ही ऐसा है जिसमें सबसे ज़्यादा कम हाइट ली जाती है। तो दोस्तों अगर आपकी एज 17 से 20 साल है, ठीक है, और आप क्लर्क की भर्ती देख रहे हैं तो आपको जो मिनिमम वेट होना चाहिए वो 47 kg और आपको जो मैक्सिमम वेट होना चाहिए वो 57 kg। अगर 57 से ज़्यादा है तो आप इसमें डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। अब आपकी एज दोस्तों, अगर आप भर्ती क्लर्क की ही देख रहे हैं और आपकी एज 21 से 23 साल के बीच में है, क्योंकि आप सभी को पता है कि आपकी जो क्लर्क में एज ली जाती है वो 23 ईयर्स तक ली जाती है। तो अगर आपकी एज 20 साल से ज़्यादा है, मतलब 21 साल से 23 साल के बीच में, तो आपका जो मैक्सिमम वेट होगा वो 60 kg होगा। ठीक है, 60 kg तक आपका अगर वेट है तो आप क्वालिफाई कर दिए जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं जीडी की। आप सभी को पता है दोस्तों कि जीडी में जो हाइट ली जाती है वो मैक्सिमम स्टेट्स में 170 सेंटीमीटर ही ली जाती है। ठीक है, तो अगर आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर है दोस्तों तो आपका जो मिनिमम वेट होगा वो 52 kg, मतलब 52 kg से कम वेट आपका अगर है तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। अभी आप 50 kg का चक्कर छोड़ दीजिए, अगर आपका वजन कम है तो वजन को बढ़ा लीजिए, क्योंकि मिनिमम जो आपका, क्योंकि आप सभी को पता है कि जीडी में दोस्तों साढ़े सत्रह से इक्कीस साल तक ही एज ली जाती है। तो मिनिमम वेट आपका 52 kg, maximum weight आपका 63 kg। और अगर आप 20 साल से ऊपर 21वें साल में चल रहे हैं तो आपका जो वेट होगा वो 66 kg तक लिया जाएगा। अगर आपका इससे ज़्यादा वेट है तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। उसी हिसाब से दोस्तों यहाँ पर सभी का चार्ट दिया गया है। एक का जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देकर और बता देता हूँ, अगर आपकी हाइट 169 सेंटीमीटर है तो मिनिमम वेट आपका अगर आप बीस से सॉरी सत्रह से बीस साल के बीच में आपकी एज है तो इक्यावन के जी मिनिमम वेट, इक्यावन पॉइंट फोर के जी और मैक्सिमम हो जाएगा sixty two point eight K G. और अगर आपकी एज इक्कीस की इक्कीस बीस साल से मतलब ऊपर है, इक्कीस से तीस साल तक, तो आपकी जो वेट होगा वो सिक्सटी फाइव के जी लिया जाएगा, ठीक है। तो यही कॉन्सेप्ट है दोस्तों। ये जो नोटिफिकेशन है इसको मैं अपने Telegram channel Shiva online classes पे डाल दूंगा। यहाँ से जाकर आप अपनी हाइट और एज के हिसाब से आपको कितना वेट लागू है वो आप अपना चेक खुद कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम है, आपको ये वीडियो समझ में नहीं आई है, तो आप मुझसे कांटेक्ट करके जो भी आपका क्वेश्चन है उसको पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल पर Indian Army और एसएससी जीडी सभी फोर्सेस की जो नोटिफिकेशंस होती है वो आपको देते रहते हैं और इनके रिटन एग्जाम के लिए आपकी जो है वो तैयारी भी कराते हैं। यहाँ पर आपको जीके, जीएस, मैथ और रीजनिंग चार सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाती है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और ये जो वीडियो है यह आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपने चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, Jai Hind, जय भारत।